नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। नौ ग्यारह nine elelven सितंबर ग्यारह दो हज़ार एक, बीस साल बाद क्या कुछ बदला और क्या नहीं बदला।
What?
सितंबर 11 2001 की घटना हरेक को अपनी ज़िंदगी में हरेक को वो दिन याद होगा, हमें भी है। पूरे दुनिया के इतिहास में एक दिन में इतना व्यापक कोऑर्डिनेटेड टेररिस्ट अटैक इससे पहले और उसके बाद कभी नहीं हुआ। उस दिन की घटनाओं को आज हम रिक्रिएट नहीं करेंगे। उसके बारे में करने के बाकी मीडियम, बाकी मीडिया प्लेटफॉर्म्स बहुत करेंगे, लेकिन हम इस सितंबर के महीने में एक स्पेशल सीरीज अलग-अलग एक्सपर्ट्स, सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स के साथ हम चर्चा करेंगे कि ये 20 साल ने कैसे क्या इम्पैक्ट छोड़ा, क्या डिसाइसिव टर्न्स लिए। आज की जो चर्चा है वो हम hindustan की राजनीति में 9/11 का क्या इम्पैक्ट हुआ उसके बारे में हम बात करेंगे। और हमारे साथ बात करने के लिए हैं हिलाल अहमद, जिनको मेरे तुलना में एडवांटेज उम्र का है, इन द सेंस that मेरी ज़िंदगी का एक ज़्यादा हिस्सा उनसे, उनसे कंपैरिजन में कट चुका था, तो मेरे नोशंस थोड़े ज़्यादा सेटल्ड हो चुके थे बाय 2001, उनके मुझसे ज़्यादा फॉर्मेटिव स्टेजेस पे थे। तो आइए हम हिलाल अहमद साहब से बात करेंगे। ये centre for studies in developing societies में प्रोफेसर हैं और बहुत कई सारे किताबें लिखी हैं, रेगुलर राइटर हैं, अलग-अलग अखबार, वेबसाइट्स वगैरह में कंट्रीब्यूट करते हैं। मीडिया प्रेजेंस इनका बहुत स्ट्रॉन्ग है। अ, हिलाल अ, भाई, अ, अपने श्रोताओं के बेनिफिट के लिए सितंबर 11 की घटनाओं के पहले एक chain of sequence of events, Lahore यात्रा, कारगिल युद्ध, आईसी 814, आगरा समिट, श्रीनगर असेंबली पे हमला और पार्लियामेंट पे उसके बाद हमला, कॉन्फ्लिक्टिंग कुछ कुछ हद में कि जैसे लाहौर यात्रा, पीस प्रोसेस शुरू हुआ, कारगिल नोज डाइव क्या सिचुएशन उस बैकड्रॉप में होती है। मुझे याद है मैं, हम उस समय एक टेलीविज़न hindustan के राष्ट्रीय ब्रॉडकास्टर के सर्विस प्रोवाइडर्स थे तो पहला जो मीडिया रिस्पॉन्स और जो पब्लिक रिस्पॉन्स बना क्योंकि मीडिया पब्लिक ओपिनियन को शेप करता है। दुनिया को अब समझ में आएगा कि टेररिज्म की चोट क्या होती है।
हम्म।
हम तो भाई दस साल से झेल रहे हैं। ये एक आम राय बन गई थी एनडीए की पहली सरकार थी जिसका टेररिज्म के प्रति एक सर्टन पर्सपेक्टिव था उसका दूसरा पोजीशन हम जैसे लोगों का था।
हम्म।
तो एक तो ये रिस्पॉन्स दूसरा कि हम जो देखे हैं कि पिछले 20 सालों में दो दशकों में एक तरह से एक मेजोरिटेरियन सेंटिमेंट का असर्शन को देखने को मिला है। जैसे मैंने बताया कि आपके पास एडवांटेज है कि आप थोड़ा ज़्यादा फ्रेशली इन चीज़ों को शायद देखे होंगे या पूरा फॉलो किए होंगे हमारी तुलना में। हम थोड़ा सा अगर बात करें कि नौ ग्यारह को आप किस पर्सपेक्टिव में आप इंट्रोड्यूस करेंगे आज के generation of viewers and listeners को?
देखिए अगर 9/11 को किसी इस मुझे लगता है कि ये इस दृष्टिकोण को देख इस दृष्टिकोण से देखने की बजाय इसको दो अलग परिप्रेक्ष्य में रखकर देखना चाहिए। पहला परिप्रेक्ष्य जो है और आपने उसकी तरफ इशारा किया ही है, वो ये है कि किसी भी तरह से क्या इस घटना का हमारी सुरक्षा नीति पर कोई असर पड़ा? एक विमर्श पैदा हुआ जिसको कि हम कह सकते हैं कि नीतिगत विमर्श। क्या वाकई हमारी सुरक्षा नीति पर इसका असर पड़ा या कुछ बदलाव हुआ? दूसरा परिप्रेक्ष्य है जो कि सीधा सवाल है कि हमारी राजनीति पर इसका असर कितना पड़ा है पिछले दो दशकों में। तो मुझे लगता है कि जो आपने इशारतन कही बात वो बिल्कुल सही है कि ये कहना शुरू हो गया कि अब दुनिया को भी पता लगेगा कि आतंकवाद क्या होता है। अ, हमारे देश में सुरक्षा नीति को अगर जानना हो तो उसके लिए जो गृह मंत्रालय अपनी एनुअल रिपोर्ट्स छापता है वो एक अच्छा सोर्स हो सकता है। मैंने उस पर कुछ रिसर्च किया है और मैं अपने रिसर्च के आधार पर ये कह सकता हूँ पूरे आत्मविश्वास के साथ कि अगर आप देखें कि उन्नीस सौ चौरासी के बाद से जो हमारा राज्य है इंदिरा गांधी की हत्या के बाद से, वो सुरक्षा के प्रति कुछ ज़्यादा ही उसका एक लगाव सा हो गया है। मतलब सुरक्षा एक राजनीतिक मुद्दा बन गई है।
वीआईपी सिक्योरिटी खासतौर खासतौर
वीआईपी सिक्योरिटी, वीआईपी सिक्योरिटी, और वो आतंकवाद से जोड़कर देखी जा रही है। लेकिन मज़े की बात यह है कि हम आतंकवाद को उस समय भी और बाद में भी, अगर मैं अट्ठासी के बाद की जो आपको एनुअल रिपोर्ट की बात बताऊं तो हम चार आधार पर और आज तक उसी तरह देखते हैं। हम चार हमारे लिए सिक्योरिटी थ्रेट हैं।
ऐसी समस्याएँ जिनके आधार पर हम अपने आप को असुरक्षित महसूस करते हैं नीतिगत तौर पर। एक आतंकवाद, इसकी परिभाषाओं के लिए हमारे पास बहुत सारे कानून हैं जो बताते हैं कि आतंकवाद क्या है।
जी।
दूसरा कश्मीर का आतंकवाद, पहले को हम प्रायोजित आतंकवाद कह सकते हैं। दूसरा कश्मीर के अंदर होने वाली अलगाववादी प्रवृत्तियों को आतंकवाद कहा जाता है, थ्रेट है। तीसरा उत्तर पूर्वी राज्यों में, नॉर्थ ईस्ट के राज्यों में होने वाले अलगाववादी प्रवृत्तियां और वो एक खतरा है। और चौथा बहुत दिलचस्प है, ये 1980 से भी पहले से, अठहत्तर उन्यासी से चला आ रहा है, जिसको कहा जाता है वामपंथी उग्रवाद। और ये 1980 से लेकर और 1988 से लेकर आज तक, अगर आप 2019 की भी जो होम मिनिस्ट्री के एनुअल रिपोर्ट उठाकर देखें तो आपको ऐसा ही लगेगा, आपको कोई परिवर्तन नहीं लगेगा इसमें। आतंकवाद शब्द आ गया है, काउंटर टेररिज्म उसके लिए है, तो ये एक पर ये उनके रिपोर्ट में है।
ये तो उनके रिपोर्ट में हुआ।
यानी हमारे नीतिगत अगर हम देखें, नीति के आधार पर, तो बहुत परिवर्तन हमें देखने को नहीं मिलता, लेकिन राजनीतिक तौर पर परिवर्तन बहुत ज़्यादा है।
राजनीति पे तो बिल्कुल।
और उसके तीन आयाम हैं जिसको हमें समझना चाहिए। पहला आयाम है मुसलमान, और वो मुसलमान कैसे है?
जी।
इसको हम सारा दोष हिंदुत्ववादी ताकतों पर या भाजपा पर नहीं आरोपित कर सकते। मुसलमान एक संदर्भ बिंदु कैसे बनता है? ये संदर्भ बिंदु बनता है 2005 में। 2005 में यूपीए की सरकार है, मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री हैं, वो जाकर america में कहते हैं कि अलकायदा में एक भी हिंदुस्तानी मुसलमान नहीं है।
जी।
एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट है। और ये स्टेटमेंट को हम ये इसी तरह से क्यों देखें कि वो उन्होंने सीधे तौर पर कहा है। इसकी राजनीतिक जो इसके जो परिणाम थे वो कई स्तरों पर अलग-अलग होते रहे। इसको थोड़ा सा और पीछे जाइए, निन्यानवे दो हज़ार की बात आपने की, वो ये कि अटल बिहारी वाजपेयी ने एक, एक नया, जिसे कहते हैं एक नया वक्तव्य दिया, और वो वक्तव्य मूल वाक्य बन गया भाजपा की और भाजपा के सहयोगियों की राजनीति का कि आतंकवाद का कोई धर्म नहीं होता, लेकिन फिर भी सारे आतंकवादी मुसलमान होते हैं।
जी। जी।
बिल्कुल जो हमारी नीतिगत स्थिति है उससे बिल्कुल अलग स्टेटमेंट है ये, और ये नीति के खिलाफ जाता है।
जी, बिल्कुल।
तो इसका मतलब ये हुआ कि मुसलमान जो रेफरेंस पॉइंट था, जो संदर्भ बिंदु बन रहा था, उसको कहने के लिए दोनों थे, यानी एक तरफ तो यूपीए के प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह थे और अटल बिहारी वाजपेयी उससे पहले ये कह चुके थे।
जी।
तो ये पहली बात बनी कि मुसलमान एक ये स्टैंड, एक, एक रेफरेंस पॉइंट होगा जब भी हम आतंकवाद की बात करेंगे। अब अब बताइए कि taliban ने वहाँ जो कुछ भी किया उसके आधार पर हम हिंदुस्तानी मुसलमानों को इवैल्यूएट कर रहे हैं रोज़ रात को नौ बजे।
जी। जी, बिल्कुल कर रहे हैं। हम ये भी बोल रहे हैं कि तालिबानी सोच जो है hindustan में सौ साल से पनप रही है, क्योंकि उन्नीस सौ इक्कीस इक्कीस में मोपला मालाबार रीजन में केरल के जो घटनाएँ हुई थी उसको आप किस तरह से देखते हैं?
दूसरी जो अहम बात, हम्म जी। हाँ। जी। हम्म।
वो मूल देखने का तरीका ये है कि ये मुसलमानों का वायलेंस था हिंदू समाज के ऊपर।
हम्म बिल्कुल।
इसके जो दूसरे जो दो पर्सपेक्टिव्स हैं कि एक एंटी कॉलोनियल और जो उसका एक क्लास बेसिस था उस पूरे स्ट्रगल का जिसका वायलेंस हुआ उस पर बातचीत नहीं होती है।
एब्सोल्युटली। हम्म। उस पर कोई बात नहीं हो रही, कोई कोई बात नहीं। तो एक तो ये, दूसरी चीज़ जो दूसरा एक बहुत इम्पोर्टेंट जो असर पड़ा वो, और इसको मैं कहूँगा कि राजनीतिक वर्ग जिसे मैं पॉलिटिकल क्लास कहता हूँ, उसमें सभी पार्टियाँ शामिल हैं।
जी।
उसमें ये हुआ कि भाजपा के पास में हिंदुत्व की एक विचारधारा थी और उस विचारधारा के साथ में आतंकवाद और इस्लामी आतंकवाद को परिभाषित करना बहुत सरल था। लेकिन गैर भाजपाई पार्टियों ने इस विषय पर सोचना छोड़ दिया। तो या तो एक तरफ से मुसलमानों के लिए सच्चर कमीशन बिठाई गई, उस तरह इस्लामोफोबिया वगैरह की बातें हुई, लेकिन हमारी राष्ट्रीय सुरक्षा पर एक कंसोलिडेटेड ऐसी सोच जिसमें कि ना तो हिंदुत्व वाली मानसिकता हो और एट द सेम टाइम वो राष्ट्रीय सुरक्षा के ऊपर हमारी पोजीशन भी स्थापित कर सके, ऐसी चाहे वो सीपीएम हो, चाहे वो आम आदमी पार्टी हो, चाहे वो जनता दल के अलग-अलग धड़े हों, सोचना बंद कर दिया।
जी।
तो जब भी आतंकवाद की बात आएगी तो ऐसा लगता है कि जो हिंदुत्व की समझ है, और ये हिंदुत्व के 2014 में आने से पहले ही स्थापित हो चुका था, तो मैं ये कहूँगा कि एक बौद्धिक कमजोरी है, इंटेलेक्चुअल वीकनेस है नॉन बीजेपी पार्टीज की कि उन्होंने कोई पोजीशन नहीं अपनाई। जो तीसरी अहम भारतीय राजनीति पर जिसका इसका असर पड़ा वो था कि एक जड़ता आ गई सोच में। जड़ता क्या है कि एक तरफ तो वो लोग हैं जो ह्यूमन राइट्स या मानवाधिकारों की बात करते हैं, और दूसरी तरफ ऐसे लोग हैं जो कि देश की सुरक्षा की बात करते हैं, और इनमें कोई तालमेल नहीं है।
जी।
तो क्या हम ये कह रहे हैं कि हम इन्हीं दो पोजीशंस पर रहेंगे, इन्हीं दो, दो वस्तु स्थितियों पर रहेंगे और हम कोई बात नहीं सोचेंगे आतंकवाद जैसी बड़ी समस्या पर बिना जो मानवाधिकार हैं उनकी बात किए बगैर?
हम्म। नहीं, अगर हम लिटरली बात करें तो आप कहना चाह रहे हैं कि या तो हम ब्लैक एंड वाइट ग्रे शेड्स को कोई हम लोग वो नहीं करना चाहते।
वाइट, बिल्कुल हम बिल्कुल नहीं नहीं करते हैं। जी।
लेकिन आपने जो कहा कि जैसे मुसलमान तो धर्म के आधार पे मतलब टेररिस्ट का एक धर्म है, ये बात hindustan में पहले भी रहा है, ये हमने पहले भी देखा है, पंजाब के दौर में देखा है, हमने उसका देखा है कि किस तरह से राजीव गांधी के नेतृत्व में पूरी तरह से कांग्रेस ने उसको इस्तेमाल किया था उस इलेक्शन में, एक पूरा धर्म के आधार पर एक कम्युनिटी को आपने आइडेंटिफाई और रिस्पॉन्सिबल माना था और हर सरदार को ये महसूस कराया गया कि तुम पोटेंशियल टेररिस्ट सस्पेक्ट माने जाते हो।
हम्म। हम्म। पंजाब में दौर में। हम्म। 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 हम्म।
उसी तरह से नौ ग्यारह के बाद से पूरे दुनिया में ये ग्लोबल फिनोमिनन है।
हम्म। हम्म।
बॉलीवुड की पॉपुलर फ़िल्म भी आई है, my name is Khan.
हम्म।
मतलब मेरे ख्याल से बहुत ही सिंबॉलिक है कि अगर आपका नाम मुसलमान है तो आप इमीडिएटली महसूस करते हैं कि आप सस्पेक्ट लिस्ट में आ जाते हैं।
हम्म। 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 बिल्कुल, बिल्कुल।
और ये एक हमारी एक ब्रूटल रियलिटी है पिछले 20 सालों में।
हम्म।
इसको कॉम्बैट करने की क्या एफर्ट रहे हैं नॉन कम्युनल फोर्सेस की तरफ़ से, खासतौर से वो पार्टी जो अपने आप को सेक्युलर कहते हैं।
हम्म। नहीं देखिए, ये तो एक बहुत बड़ी कमी है, एक बहुत बड़ी कमी है कि जो अपने आप को सेकुलर, आप खैर सेकुलर शब्द बड़ा बुरा हो गया है और ये बड़ी हैरत की बात है, गाली हो गया, जबकि सेकुलर शब्द या लिबरल शब्द जो है वो सम्माननीय, पूरी दुनिया में अभी भी सम्माननीय शब्द हैं।
जी। गाली हो गई है लेफ़्ट लिबरल, जबकि जो अगर कोई राजनीति के इतिहास, पॉलिटिकल हिस्ट्री समझता है तो उनको पता है कि लेफ्टिस्ट्स और लिबरल्स में क्या कॉन्फ्लिक्ट्स रही हैं इतिहास में।
हाँ। हाँ। बहुत, बहुत कॉन्फ्लिक्ट्स हैं।
उन खैर कॉमन लोगों को लंप टुगेदर करने की बीमारी है, क्योंकि सारी डिबेट जो है वो आजकल सोशल मीडिया में चलाई जाती है।
हाँ। हम्म, हम्म, हम्म।
हम जैसे रैशनली बात करने वाले बहुत कम देखने को मिलेंगे आप।
बिल्कुल, बिल्कुल। तो जो आपका सवाल है वो बहुत दिलचस्प है कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि जो नॉन बीजेपी पार्टीज थी, मैं सेकुलर वर्ड में थोड़ा सकुचाता हूँ इसको इस्तेमाल करने में।
हाँ नहीं, सेक्युलर यूज़ करने से लोगों को समझ में आ जाता है।
हाँ, क्योंकि वो लोग हाँ।
मैं पूरा कैनवस आम आदमी पार्टी की भी बात कर रहा हूँ जो हनुमान भक्ति दिखा रहे हैं आजकल, और मैं कांग्रेस की भी बात कर रहा हूँ जो शिव भक्ति दिखाते हैं अपने नेता की दूसरी तरफ़।
जी, हाँ। हम्म। हम्म, हम्म। नहीं, उनका देखिए, उनकी दो तीन तरह की अलग-अलग समस्याएँ थी। एक तो ये कि जब भी जो आपकी कॉम्पिटिटिव इलेक्टोरल पॉलिटिक्स होती है उसके कुछ कंपल्शंस होते हैं, तो वो उन कंपल्शंस में आपके उन कंपल्शंस को डील करने के लिए आपके पास में एक वैचारिक शुद्धता होनी चाहिए।
जी।
आपको पता होना चाहिए कि आपका विचार क्या है।
जी।
अब बदकिस्मती यह है कि विचार तो आपके पास कुछ है नहीं, तो आपको आपका जो पूरा कैंपेन है, और ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है, बहुत दुर्भाग्य की बात है कि मार्केटिंग के हिसाब से आप राजनीति कर रहे हैं। याद रखिए इस देश में ये बहुत क्लियर था, एक बहुत स्पष्ट, हमारे जितने भी 50, 60, 70 के जो इलेक्शन हैं उसमें एक बात तय थी कि ये मार्केट नहीं है, इलेक्टोरल पॉलिटिक्स मार्केट नहीं होती। यहाँ पर हम जब जाते हैं जनता के पास वोट मांगने के लिए तो उसका उद्देश्य केवल ये नहीं होता कि मैं आपके लिए एक पैकेज लेकर आया हूँ, उसमें से आप क्या चुनेंगे, बल्कि मेरा, और अगर मैं संविधान को अपने साथ इस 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 तर्क में शामिल करूं तो संविधान हमें ये कहता है कि आपको जो जनता है उसके उत्थान के लिए एक लेवल प्लेइंग फील्ड बनानी है। ये कमिटमेंट है, इलेक्टोरल पॉलिटिक्स का कमिटमेंट है। ये कमिटमेंट सीधा सीधा खत्म हो गया अस्सी के बाद, हालाँकि शुरुआत तो इंदिरा गांधी ने सड़सठ से कर दी थी, लेकिन ये 80 के बाद विनेबिलिटी के एक उसमें आ गया।
जी।
तो एक फैक्टर जो नॉन बीजेपी पार्टीज का है वो उनका अडहेरेंस टू विनेबिलिटी, कि उनको आखिर चुनाव में जीतें कैसे। तो अगर बड़ा सेगमेंट ये है हिंदुओं वाला, तो फिर मुसलमानों के साथ जो भी होता रहे वो मजबूरी में वोट तो हमको ही देंगे। यहाँ एक बात मैं कहना चाहता हूँ, वो ये कि जो अब ये हिंदू सेंसिटिव वाली बात हो गई है कि हिंदू बड़ा संवेदनशील है, कहीं हमने ऐसा किया तो हिंदू ये हो जाएगा, ये बिल्कुल गलत है।
जी। हम्म।
मेरे पास में तीन या चार सशक्त आंकड़े हैं जो ये साबित करते हैं कि हिंदुओं को मुसलमानों से कोई परेशानी ही नहीं है।
हम्म। जी।
हमारा 2019 का सर्वेक्षण सी एस डी एस का ये दिखाता है, हमने ये सवाल पूछा भारत किसका है,
हम्म।
निन्यानवे प्रतिशत हिंदुओं का ये मानना है सबका है।
ये सबका है।
जो अभी हाल फिलहाल में प्यू का सर्वे आया, जिसके, जिसका एक हिस्सा मैं भी था, उस सर्वे में भी हमने ये सवाल पूछा कि अच्छा हिंदू या अच्छा मुसलमान कैसे होगा, तो लोगों का जवाब ये था कि जो दूसरे धर्मों की इज्जत करे वो ही अच्छा भारतीय हो सकता है और अच्छा हिंदू और मुसलमान भी हो सकता है।
प्यू रिपोर्ट है, बिल्कुल जी। हम्म।
तो जब इतनी सहमतियां हैं तो कहीं पर इंटेलेक्चुअल वीकनेस है, बौद्धिक कमजोरी है नॉन बीजेपी पार्टीज की कि वो उन्होंने हिंदुत्व को अनक्रिटिकली एक्सेप्ट कर लिया है और उन्होंने ये मानना शुरू कर दिया है कि हिंदुत्व के बियॉन्ड कुछ नहीं है। दूसरी तरफ जब भी मुसलमान की बात आती है तो मुसलमान का जो इलीट है आप उसको अपीज करके चुप हो जाते हैं। तो ये मैं कहूँगा कि ये कहना कि मुसलमानों का तुष्टिकरण नहीं हुआ, ज़रूर हुआ है, सिर्फ मुसलमान के इलीट का तुष्टिकरण हुआ है।
एलीट का तुष्टिकरण, हाँ, तो ये ये बोलना, ये मान के हमें हाँ डिफ्रेंशिएट करना चाहिए कि एलीट का अपीजमेंट पूरे कम्युनिटी का अपीजमेंट नहीं है, क्योंकि सच्चर कमेटी की रिपोर्ट दिखाती है कि जो डिप्रीवेशन लेवल्स और जो इनइक्वालिटीज़ हैं मुस्लिम समाज में वो बहुत शार्प है।
तो आम मुसलमान, हाँ जी नहीं है, हाँ बहुत शार्प है। अब देखिए सच्चर की ही एक फाइंडिंग मैं आपको बताऊं, वो ये है कि जो वाइट कलर जॉब्स हैं ऊपर वाले, बैंकिंग सेक्टर का मैं एग्जांपल हूँ, दो या तीन परसेंट मुसलमान होते हैं।
जी। जी। जी बिल्कुल।
अब इस पे जो हमारा इलीट है, मुसलमानों का जो इलीट है, वो रोना पीटना शुरू कर देता है कि देखिए इतने कम है। लेकिन सवाल तो ये है कि इतने कम है, इसका मतलब बहुत सारे गरीब हैं और बहुत कम अमीर हैं। तो जो डिस्पैरिटी मुस्लिम समाज में अंदरूनी तौर पर है उस पर कहाँ से बात होगी?
नहीं, लेकिन ये जो बात है इसका तो एक हिस्टोरिकल बैगेज भी है। अगर आप इंटेलि अगर आप hindustan की इंटेलिजेंस सर्विसेज में मुस्लिम प्रेजेंस को अगर आप स्टडी करें तो आपको लगेगा कि ये तो हमेशा से ही मेजॉरिटेरियन स्टेट रहा है, कि मुसलमान को तो आज़ादी के अगले दिन से सिक्सटीन्थ ऑफ अगस्त 1947 से सस्पिशन से देख रहे हैं कि इनको आपने मतलब hindustan की सिक्योरिटी को हैंडओवर करने में आपने मतलब हमेशा से आ, आप झिझके।
बिल्कुल है, हाँ। हाँ, देखिए ये, हाँ देखिए ये जॉर्ज फर्नांडिस ने 1999 में जब जॉइंट पार्लियामेंट्री सेशन था, अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार थी, जो एक वोट से वो जो मामला हुआ था, मेरे ख्याल से छियानवे वाली वो बात है, तो nineteen नाइनटीन हाँ वो तेरह दिन वाली थी छियानवे में।
जी। जी। बिल्कुल। नहीं, ninety eight to ninety nine हाँ अप्रैल हाँ।
तो उसमें जॉर्ज फर्नांडिस ने उस जॉइंट पार्लियामेंट्री जो सेशन था उसमें एक बात बोली थी कि 1971 में एक सर्कुलर जो उनके हाथ लगा था जारी किया था इंदिरा गांधी की सरकार ने, ये कहते हुए कि जितने भी संवेदनशील जो पद हैं सेना के, उसमें मुसलमान नहीं होगा।
जी। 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 जी।
ये जॉर्ज फर्नांडिस ने पार्लियामेंट में दिखाया था और ये 1971 की बात है।
बिल्कुल।
तो जो आप बात कह रहे हैं वो बिल्कुल सही है, लेकिन जो अपीसमेंट की बात है, मुस्लिम इलीट के अपीसमेंट की बात है, वो भी उतनी ही सच है, क्योंकि मुसलमानों के, जब भी मुसलमानों पर कोई ख़तरा है, अगर मैं आपको, क्योंकि मैं सच्चर को पूरी तरह से सकारात्मक नहीं देखता, उसके अंदर एक एलिमेंट ऑफ प्रॉब्लम भी है, और वो क्या है कि सच्चर जो है, सच्चर कमीशन रिपोर्ट को अगर आप देखें तो वो है टू कीप एवरीवन हैप्पी।
जी। जी। नहीं, बिल्कुल। हम्म।
उसमें पसमंदा वाले को भी खुश करना है, उसमें जो उर्दू वाला है उसको भी खुश करना है, उसमें इसको भी खुश करना है।
जी।
तो सवाल यह है कि जब आपको सबको खुश करना है तो फिर कहीं पर जो आपको एक पोजीशन लेनी चाहिए, नीतिगत पोजीशन, उसमें आप कहीं पर गड़बड़ कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। तो टेररिज्म के सवाल पे पिछले 20 सालों में, ये 20 सालों में 10 ऐसे भी साल थे कि जो मेजॉरिटेरियन राजनीति के जो प्रिंसिपल प्रमोटर्स हैं भारतीय जनता पार्टी और उनके जो एफिलिएटेड जो संघ परिवार के जो ताकतें वो डोमिनेट नहीं करते यूपीए के 2004 से लेके 2014 तक।
हम्म। जी।
इसको कई लोगों ने इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से अलग अलग कहा है। इवन हामिद अंसारी साहब जो वाइस प्रेसिडेंट रहे उन, उन्होंने संकेत दिए हैं, बहुत डायरेक्टली नहीं बोला है, मैं उनके शब्द नहीं हैं, लेकिन एक तरह से वेस्टेड डिकेड के तौर पे निकल के आता है उन फोर्सेस को रिवर्स करने का जो अयोध्या राम जन्मभूमि आंदोलन से जिन्होंने गति पकड़ी।
हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब हम अगर हिस्टोरिकली देखें कि आज मेजॉरिटेरियन फोर्सेस की जो ताकत है उसके पीछे मूलतः अयोध्या का कैंपेन है, जिससे एक तरह से वाइडर समाज में सोशल और पॉलिटिकल रिस्पेक्टेबिलिटी मिली है।
हम्म। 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 हम्म।
तो उससे जो अगर हम एक इमेजिनरी हिंदुत्व की सेंटिमेंट की एक वैल्यू का एक इंडेक्स बनाए तो जो लेवल पे 2004 तक पहुंची थी तो उसके नीचे नहीं उतरी 10 साल होने के बावजूद।
हम्म। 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 हम्म।
टेररिज्म का भी उसके ऊपर एक तरह से मतलब जो आइडेंटिफिकेशन हम धर्म और टेररिज्म के बीच में जो मान रहे हैं तो वो भी इसी की पी, पी, पीरियड में रहा। तो इसके पीछे मूल आ, मतलब क्या कारण लगते हैं?
देखिए, उसमें दो तीन बहुत अहम अहम वजहें हैं उसकी, और ये बहुत अच्छा सवाल है।
जी।
देखिए, हुआ क्या, और इसीलिए जो मैं तुष्टिकरण की बात कर रहा हूँ वो सिर्फ मुसलमानों का तुष्टिकरण नहीं है।
जी।
यूपीए जिस ज़माने में आया, यूपीए फर्स्ट से अगर हम देखें तो यूपीए फर्स्ट के ज़माने से और अगर इसको पीछे जाके देखें, देखिए नेहरू को बर्बाद करने में की शुरुआत बीजेपी ने नहीं की थी, नेहरू को बर्बाद करने की शुरुआत जो है कांग्रेस ने की थी।
जी। हाँ। हम्म। जी बिल्कुल।
तो आप ये बताइए कि रातों रात उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में हम वैसे तो बड़ा रोना रोते हैं संविधान बचाओ और ये करो, लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे में संविधान की एक जो मूल आत्मा है वो ये कि राज्य की कुछ जिम्मेदारियां हैं, वो उन्नीस सौ इक्यानवे की जो आर्थिक नीतियां थीं उन्होंने तो उसको छोड़ दिया।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो राज्य ये कह रहा है कि मेरा काम तो दो बिल्ली, मेरा मैं बिल्ली हूँ और दो बंदर लड़ाई कर रहे हैं, उनके झगड़ों को निपटाना है। तो राज्य ने अपने आप का जो लोक कल्याणकारी स्वरूप था, जो संविधान उसको देने की कोशिश कर रहा है, हम अंबेडकर की बात करते हैं, हम नेहरू की बात करते हैं, हम ये भूल जाते हैं कि अंबेडकर नेहरू संविधान में जिंदा हैं। तो आप जब संविधान संविधान कहते हैं तो आप अंबेडकर नेहरू कहते हैं, लेकिन आप जो अंबेडकर नेहरू का मूल मंत्र है वो ये है कि राज्य की जिम्मेदारी है सिर्फ दो का झगड़ा निपटाना, दो पार्टियों का झगड़ा निपटाना नहीं, बल्कि उसको एक्टिवली पार्टिसिपेट करना पड़ेगा समाज के अंदर और समाज के पिछड़ेपन को दूर करना पड़ेगा। समाज का पिछड़ापन जब मैं कहता हूं तो पूरे समाज की, भारतीय समाज की बात होती है। लेकिन इक्यानवे के बाद जब आपने कहा कि मेरा काम झगड़ों को निपटाना है, तो आपको झगड़े पहचानने भी पड़ेंगे।
जी।
तो आपने जाति के झगड़े निपटाने शुरू कर दिए, आपने औरत मर्द के झगड़े निपटाने शुरू कर दिए, आपने मुसलमान के झगड़े निपटाने शुरू कर दिए, आपने पिछड़ों के झगड़े निपटाने शुरू कर दिए, आपने अनऑर्गेनाइज सेक्टर के झगड़े निपटाने शुरू कर दिए।
हम्म। जी। जी।
और कैसे निपटाए? आपने सबको एक एक कमीशन दे दिया।
जी जी।
अनऑर्गेनाइज सेक्टर के लिए एक कमीशन है, औरतों के लिए एक कमीशन है, इसके लिए एक कमीशन है।
जी।
पूरे समाज का क्या होगा जब इसमें आपने ये किया?
बिल्कुल।
और एक और उदाहरण मैं आपको दूंगा, वो है ये शब्द अल्पसंख्यक का।
जी।
अल्पसंख्यक शब्द की परिभाषा संविधान नहीं देता, वो ये कहता है कि कोई भी अल्पसंख्यक हो सकता है, ठीक है।
बिल्कुल।
लेकिन उन्नीस सौ तिरानवे के अंदर हमने ये कहना शुरू कर दिया कि दरअसल इस देश में धार्मिक अल्पसंख्यक ये पांच कम्युनिटीज हैं।
जी।
अगर आप ये कह रहे हैं कि ये पांच कम्युनिटीज धार्मिक अल्पसंख्यक हैं, तो फिर बहुसंख्यक कौन है, जो मेजोरिटेरियनिज्म की बात है?
नहीं, वो तो आर्टिकल 25 दो कह रहा है साफ।
आप तो ये कह रहे हैं, है ना? नहीं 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 नहीं, जो आपके पांच जो नोटिफिकेशन है केंद्र सरकार का माइनॉरिटीज कमीशन के साथ में कि आप आइडेंटिफाई कीजिए कि कौन सी कम्युनिटीज केवल रिलीजियस माइनॉरिटीज वो कौन सी हैं।
जी जी। हाँ। बिल्कुल।
आपने नेशनल लेवल पर रिलीजियस माइनॉरिटीज पहचान लिया कि मुसलमान हैं, सिख हैं, जो अलग अलग धर्मों की कम संख्या वाले हैं।
बिल्कुल।
तो अगर आप ये कह रहे हैं तो आप ये भी तो कह रहे हैं कि हिंदू बहुसंख्यक हैं, तो आपने हिंदू बहुसंख्यकवाद को तो खुद पैदा किया है नीति के तौर पर, ठीक है।
जी।
तो अब मैं दूसरी बात पर, तो आपने क्या किया, सबको एक कमीशन दे दिया, वो कमीशन और वो रिपोर्ट्स लेकर सब बैठ गए।
हम्म।
तो जब ये हुआ तो बड़ा बहुत ही आसान था भाजपा के लिए या हिंदुत्ववादी ताकतों के लिए कि ये दिखाना कि देखिए, और आपने एक इमेज खड़ी की कि इस सब में विलेन कौन है, औरत का विलन, मुसलमान का विलन, पिछड़े का विलन, ये सब हमने जो है ना जो सेगमेंट्स थे, ये सब सेगमेंट का जो विलन है वो कौन बनता है?
हम्म। जी। सबने सब बन गया।
वो मर्द जो नॉर्थ india में रहता है, अपर कास्ट है और हिंदू है और हिंदी भी बोलता है।
जी।
तो आपने ना चाहते हुए भी एक इमेज जो थी वो आपने बनाकर दे दी। और भाजपा ने क्या किया कि इस जो इमेज थी इसको हिंदू विक्टिमहुड की या हिंदुओं के साथ जो होने वाले अत्याचार थे उसमें पिरो दिया और रही सही कसर जो थी वो आतंकवाद के एब्सोल्युटली और टैप करे और उसको आपने आतंकवाद के संदर्भ में रख दिया कि ये मर्द हिंदी बोलने वाला हिंदू दरअसल सबसे उसकी मेरे बिल्कुल मेरे को टारगेट किया जा रहा है तो वोट बैंक बनेगा।
हम्म। और कहा कि उसको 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 इलेक्टोरली वो आप टैप करने लगे। हम्म। तो उसको लगने लगा कि मेरे को टारगेट किया जाता है तो वो वोट बैंक बन गया।
तो इसीलिए आतंकवाद जो है वो क्यों लुभावना हो जाता है?
जी।
क्योंकि जब आपने इस तरह की परिस्थितियाँ क्रिएट कर दी जिसमें कि आप, और ये ऐसा नहीं है कि ये बात हम और आप ही कर रहे हैं, राजनीति की मूल समझ रखने वाला व्यक्ति भी ये बात जानता है, सारी पॉलिटिकल पार्टीज जानती होंगी, लेकिन आपको क्योंकि कॉम्पिटिटिव राज्य ने अपना चरित्र बदल लिया है, वो दरअसल संविधान विरोधी है।
हम्म। जी।
भारत का राज्य जो है वो आज का वो संविधान विरोधी है, चाहे वो कोई भी पार्टी के हाथ में हो। तो इसीलिए मेजोरिटेरियनिज्म और वो भी धर्म के आधार पर बहुसंख्यकवाद के का होना लाजमी था और वो चलेगा।
आ, हम लोग बात तो घंटों कर सकते हैं।
<laughs> जी।
खास तौर से इस मुद्दे पे ये मेरे ख्याल से hindustan का भविष्य का जो फ्यूचर है कि ये दो डिकेड्स एक तरह से डिसाइसिव होंगे जब आज से सौ साल बाद इतिहास लिखा जाएगा।
हम्म हम्म हम्म।
लेकिन अगर हम इस हमारे बीच की जो बातचीत है इसको समेटने की कोशिश करें, जो टेररिज्म और जो धर्म का एक तरह से म्यूचुअल मतलब आइडेंटिफिकेशन हुआ है कि क्लबिंग टुगेदर हुआ है, क्या आपको बहुत ब्लंटली पूछें कि क्या आपको इसको जल्दी ख़त्म होने की पॉसिबिलिटीज दिखती हैं, किसी के एफर्ट्स दिखते हैं?
नहीं लगता है मुझे, मुझे नहीं लगता। और कब तक नहीं होगा, देखिए ऐसा नहीं है कि ये मेरी दिलचस्पी जो है वो दो लेवल पर है, दो स्तर हैं।
जी।
एक स्तर ये है कि जो राजनीतिक विमर्श की दुनिया है वहाँ पर आतंकवाद धर्म को कैसे जोड़कर देखा जाता है, एक तो वो है।
जी।
दूसरा बिल्कुल ज़मीन के लेवल पर, बिल्कुल जो ज़मीनी स्तर होता है वहाँ पर लोग आ, कैसे आतंकवाद शब्द का इस्तेमाल करते हैं और देखते हैं।
जी।
तो अगर मैं ऊपर वाले जो हमारी संरचना है राजनीति की उसमें रखकर इसको देखूं तो मुझे नहीं लगता, क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है जिसको कि बहुत सालों तक भुनाया जा सकता है। और अभी जिस तरह से दक्षिण एशिया के अंदर taliban का उदय हुआ है तो मुझे नहीं लगता कि बहुत जल्द ये ख़त्म होने वाला है।
जी। जी। जी।
आ, दूसरी बात ये कि हमको ये बिल्कुल नहीं भूलना चाहिए कि जो भाजपा है आ, उसका उत्थान हो रहा है अभी भी।
अभी भी।
ऐसा नहीं है कि भाजपा जो है वो एक आध चुनाव उसको बिल्कुल नहीं, वो ग्रो करेगी।
प्लेटो नहीं।
और भाजपा का सिंगल पॉइंट एजेंडा जो है वो ये है, वो हिंदुत्व की राजनीति को आतंकवाद के परिप्रेक्ष्य में दोबारा से परिभाषित करती रहेगी।
जी। बिल्कुल।
तो इसलिए जो ऊपर का विमर्श है उसमें तो मुझे नहीं लगता कि कोई परिवर्तन होने वाला है, लेकिन ज़मीनी जो वास्तविकताएं हैं वो अलग हैं। और मुझे जितनी जगह मैं जाता हूँ, जितने लोगों से मैं बात करता हूँ, मुझे दिखता है कि लोग जो हैं अब ऊब चुके हैं इससे।
आपको नीचे से प्रेशर दिखता है। जी।
देखिए, जहाँ आप, हम एक सवाल अपने सर्वेक्षण में पूछते हैं कि आपको किस पर भरोसा है, किस संस्था पर भरोसा है, तो भारत के हिंदू मुसलमान सिख सबसे ज़्यादा भरोसा दिखाते हैं संसद पर, सुप्रीम कोर्ट पर, सेना पर। लेकिन जैसे ही हम नॉर्थ ईस्ट जाते हैं, कश्मीर जाते हैं, इन जगहों पर सर्वेक्षण करते हैं और ये सवाल पूछते हैं, तो सेना पर भरोसा कम हो जाता है।
जी।
लोअर कोर्ट्स पर जो नीचे की अदालतें होती हैं उन पर भरोसा बिल्कुल नहीं होता।
नहीं होता है।
उसका कारण ये है कि जो संस्थाएं आपके पास हैं उनसे आप, जिनके आप जिस जो रोज़मर्रा से, हाँ, जिनसे आप रोज़मर्रा में बात करते हैं, उनका, उनकी रियलिटी आपको पता है।
हम्म। जो डेली डेली इंटरैक्ट करते हैं।
लेकिन मीडिया ने क्या किया कि अब कहीं ना कहीं पर ये जिस तरह से, जिसे हम गोदी मीडिया कहते हैं, इसने ये अब काउंटर प्रोडक्टिव हो रहा है बीजेपी के लिए।
हम्म। ओके।
इस तरह से काउंटर प्रोडक्टिव हो रहा है कि लोग इसको एंटरटेनमेंट के तौर पर देखते हैं। लोगों को रो रोज़ एक एंजॉयमेंट हो, नौ बजे का एक शो है, तो उसमें लोगों का विश्वास ख़त्म हो गया है।
नौ बजे का शो है। जी।
और ये विश्वास, और क्योंकि अगर आप जो नीचे से लोगों की आकांक्षाएं हैं उनकी प्रस्तुति अगर आप इस मीडिया विमर्श में नहीं करेंगे तो कहीं पर एक बहुत बड़ा गैप हो जाएगा। और वो उस गैप को जो मेरा, जो यहाँ अगर मैं इन दोनों स्तरों पर अपनी बात को ख़त्म करूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि बौद्धिक तौर पर देखिए, जनता कभी आगे नहीं आती, जनता को आगे लाना पड़ता है।
जी। जी।
चाहे आप जेपी का उदाहरण देख लीजिए, लोहिया का उदाहरण देख लीजिए, तो जनता जो है विचारों के लिए तरस रही है, जनता को नए विचार चाहिए।
बिल्कुल। हम्म।
और जब मैं कह रहा हूँ नए विचार चाहिए तो वो भी मोदी भक्ति से ऊब चुके हैं, उनको नया कुछ चाहिए, उनको सोचने के लिए, समझने के लिए, और अपनी जो वास्तविकताएं हैं उसके कारण क्या हैं, उन कारणों का जवाब क्या है, वो जवाब चाहिए।
जी।
वो मन की बात से बिल्कुल से, से, वो अपनी मन की बात बोलना चाहते हैं, वो नहीं आ रही है।
जी। वो अपनी मन की बात बोलना चाहते हैं। जी।
तो ये ये विमर्श तो ऊपर वाला तो बहुत दिन तक चलेगा, लेकिन नीचे वाले का जो दबाव ऊपर आ रहा है वो मुझे लगता है कि राजनीति की नई परिभाषाएं गढ़ेगा, ऐसा मुझे लगता है। मैं हमेशा सकारात्मक रहता हूँ।
चलिए, ऑप्टिमिस्टिक होना बहुत ज़रूरी है और मेरे ख्याल से आ, बहुत धन्यवाद इस कॉन्वर्सेशन में शामिल होने के लिए, हमारे स्टूडियो आने के लिए।
बिल्कुल। <laughs> बहुत बहुत शुक्रिया नीलांजन दा।
आ, हमने इस डायलॉग को बिल्कुल ओपन एंडेड रखा है। ऑप्टिमिज्म के नोट पे छोड़ने का मतलब ये नहीं है कि आ, हम कोई कंक्लूजन आपके सामने पेश कर रहे हैं, लेकिन आज हिलाल अहमद के साथ बात करते हुए हमने बहुत सारे मुद्दों को टच किया। आपके लिए छोड़ने के लिए सोचा है कि 20 साल तो बीत गए 9-11 से, आगे के 20 साल के बारे में आप लोग सोचिए। हम लोगों का तो वक्त शायद पता नहीं, वो डेस्टिनी बताएगा कि हमारे लिए कितना आ, मतलब हम कितने दिन रहेंगे अगले 20 साल की आ, का इतिहास देखने के लिए। लेकिन आप लोग इसके बारे में ज़रूर सोचिएगा जो बातें इस डिस्कशन में छेड़ी गई हैं। नमस्कार।